जहां तक जानकारी है, 1969 में एक्सचेंज को जमीन मिला था, पचास साथ साल बाद उस पर जमीन कोई प्राइवेट ब्यक्ति दावा कर रहा है, और जानकारी तो यह भी है कि उस सरकारी जमीन को उस प्राइवेट ब्यक्ति ने हरब भी लिया है सिमांकन करके, क्या ऐसा कुछ म मुद्धा आपके सामने आया है, नहीं मेरे पास एक सिकायत मतलब मेरे मिली थी कि बी एसनेल की जमीन में कोई सिमांकन करवा रहे करके सिमांकन हुआ है, जब तक उसकी रिपोर्ट साइन करके और सिमांकन के बाद भी उसका प्रावधान है, अगर कोई भी व्यक्ति ये बोलता है, कि सिमांकन गलत हुआ है, तो उसको टीम बढ़ित करके सिमांकन कराया जा सकते है, सरकारी जमीन को अपने नहीं देंगे, अब तो कैमरेक सामने बता दीजिए कि क्या उसकी जांच करवाएंगे आप, बिल्कुल जांच करवाएंगे, अगर तो कि आढ़ि, यारी का भी आणच करता है, और अगर वो आजारे करसाशन का काम है और परिस्थिति वस्यांकरी मिले कि धारवी कायजनों की परिस्थितिक धेएंगे कर और अगर वो मान लीजे कोई नियम से अठके कोई काम करते हैं तो परसासन अपना काम करें क्या 36 गड़ में सच्छपुन महिलाओं के साथ कुछ जादा ही अन्याय हुआ है कि जिसके कार इस्मिर्थी इरानी बिलासपुर में आकर होकार रेली कर रही है यह अगर इस्मिर्थी इरानी इस्रेली को यूपी में जाके करती तो ज्यादा बैटर होता वहां यूपी में कितनी गटना है गड़िया आप लोग सब जानते हैं सब इजागरूप पतरकार हैं यह जो भारतिय जिंता पाटी की सरकार है यूपी में और वहां क्या-क्या गट सब्सक्राइब करती हैं तो फिर आपको इसका क्या विरोद करना है प्राजी सरकार का यह बूलना है कि एडी आइटी जो है वह जहां गैर भाजपा सरकार हैं वहां एक करवाई कर रही यह आरोप लगाया जह है हमारे मतलब सरकार के मुख्याने लगाया था जो आरो बाकी जो है अगर माल लीजे कोई किसी प्रकार की कारवाई होती तो हमको प्राजी बूलनी रहे हैं खीक चुनाओ के समय ही लोग क्यों बश्च नजर आते हैं तो देखो वो तो केंदर में बाजपा की सरकार हैं अब उनकी क्या सोच है क्यों इस परकार की कारवाई कर रहे हैं उसका तो जवाब भी दे पाई बूनिया जी की रिपोर्ट में क्या ह करी नहीं और मैं उन रिपोर्टों से सहमत भी नहीं इस प्रकार का अगर प्रफॉर्मेंस की बात को या रही है तो उस रिपोर्ट का मैं मतलब उस रिपोर्ट को मैं उसको मन नहीं करता केंदर सरकार जब से करोना आया जब से रेल्वे के साथ खिलवाड कर रही है और सिर्फ लदान पर ध्यान दे रही है ताकि उसको इंकम होसके उसके आपका सवारियों से उनको कोई लेगा दे रहाएं